हेलो गाइस, Sikho silai में आपका स्वागत है। तो गाइस आज हम सिखाने जा रहे हैं आपको ये जो ये हमारी है हैंड पर्स। हैंड पर्स में डोरी कैसे डालते हैं वो हम अभी आपको बताएंगे, क्योंकि लगभग हैंड पर्स होते हैं उनमें यहाँ पे हमारा चैन लगी होती है जो बैगों में लगी होती है वही लगी होती है। तो डोरी वाली जो हैंड पर्स है उसकी डोरी इस तरीके से खींच के ऐसे और इसको बंद किया जाता है इस तरीके से। तो ऐसे इसको बंद कर देते हैं तो इसमें चैन की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब अगर ये आपको डोरी डालनी नहीं आती है और अगर आपको सीखनी है तो आप मेरे चैनल में इसको आराम से सीख सकते हैं। तो मैं अभी आपको इसमें डोरी डालना सिखाऊंगी कि इसमें डोरी कैसे डालते हैं। तो चलिए आपको हम बताते हैं अभी। तो उसके लिए हमने ले लिया ये दूसरा पर्स जो आप देख सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा है और रेड कलर का है। तो रेड कलर के पर्स के लिए हमने लिए रेड डोरी, और जो ये हमने पिंक में डोरी डाली है उसके लिए हमने लिए पिंक डोरी। तो ये पर्स आप घर पे भी बना सकते हैं और रेडीमेड मार्केट में मिल भी जाता है अच्छे आराम से। तो आप घर पे बनाएं तो उसके लिए यहाँ जो हम पेटीकोट में नाड़ा डालते हैं उस तरीके से आप इसका मार्जिन छोड़ दीजिए। और अगर आप मार्केट से ला रहे हैं तो मार्केट में आपको डोरी डली हुई मिलती है। तो ये देखिए जैसे ये बना हुआ पर्स है तो इसमें हम ये डोरी डालेंगे क्योंकि इसकी ये डोरी है जो मार्केट में आराम से आपको मिल जाएगी। तो अब हम डोरी लेंगे और डोरी के लिए हम लेंगे क्लिप, जो हमारे बालों में लगाते हैं वो वाली क्लिप लेंगे और क्लिप को हमें इस तरीके से इसके अंदर डालना है और इतना गैप रखना है, इतनी डोरी आगे रखनी है हमें। और अब हम इसके अंदर डोरी डाल लेते हैं। और अगर आपको ये पिन नहीं हो तो आप साड़ी पिन भी ले सकते हैं, उससे भी डाल सकते हैं। तो आप इजीली डाल सकते हैं। और मेरे पहले भी वीडियो में डोरी डालना सिखा रखा है हमने, नाड़ा डालना भी सिखा रखा है, तो आप वो भी देख सकते हैं। तो ये देखिए मैं इस तरीके से इसमें डोरी डाल रही हूँ। तो ऐसे पहले आप पिन, पिन में धागा है जो हमारी डोरी है वो अटका लीजिए और ऐसे करते जाइए, डोरी डलती जाएगी। और पीछे से वो इस तरीके से आप इजीली आपको इसमें डोरी डालना है, ज़्यादा मशक्क़त नहीं करनी पड़ेगी आपको, बहुत आराम से इसके अंदर डोरी डल जाएगी। और ये डोरी है जो आपको मार्केट में आराम से मिल जाएगी। अगर आप मार्केट से नहीं ला रहे हो तो रेड कलर की डोरी घर पे ही बना लीजिए, जिस कलर का आपका पर्स हो उस कलर की डोरी आप घर पे भी बना सकते हैं। तो ये देखिए ये हमारी जो पिन है वो बाहर आ चुकी है। तो अब जो हमारा ये दूसरा साइड है इस साइड, तो यहाँ से हम वापस इसको स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पे हम डोरी को निकालेंगे नहीं, यहीं से वापस हम इस डोरी को निकाल लेंगे। जैसे हमने ये देखिए यहाँ से हमने बंद रखा है तो ऐसे ही हम आगे की ओर चलते जाएंगे इस तरीके से।
ये हमारी पिन है जो बाहर आ चुकी है, तो हम इसको बाहर निकाल देते हैं। ये देखिए अब हम पिन को भी निकाल देते हैं इस तरीके से। और अब हमारी ये डोरी है जो, तो अब हमने इसमें डोरी डाल ली, आपने देखा। अब हमें इसमें दूसरी साइड डोरी डालनी है, वो भी हम आपको बता देते हैं। तो इसको हम यहाँ से कट कर लेते हैं डोरी को। इस तरीके से हमने कटिंग कर ली और वापस हमें इसी हेयर पिन में इसको डालना है। और जिस साइड से हमने ये डोरी निकाली है, ये आप देख सकते हो, जिस साइड से हमने डोरी निकाली है उसी साइड से हमें वापस शुरुआत करनी है। इस तरीके से वापस हमें इस तरफ जाना है, जहाँ से हमारा ये वाला डोरी का साइड है ना, इसी साइड हमें वापस आना है। ऐसे इस तरफ से हमें वापस डालनी है डोरी को, ताकि ये दोनों साइड में डोरी डल जाएगी तो ये खींचने में हमें आसानी रहेगी। और आप हेयर पिन से ही डालिए, इजीली डल जाती है इससे और आसान भी रहता है। साड़ी पिन से ज़्यादा इससे अच्छा रहता है। तो ये देखिए इस साइड निकल चुकी है डोरी हमारी और अब हम इसको बाहर निकाल देते हैं डोरी को। हमारा ये वाला साइड है, इस साइड से हमने इस डोरी को निकाल के छोड़ दिया है। और जहाँ से हमारी ये डोरी स्टार्ट हो रही है, ये देखिए लंबी डोरी पड़ी है, वहाँ से हम इसको वापस इस तरीके से डाल देंगे। और अब जो हमने यहाँ पे इन दोनों धागों को निकाला है एक साइड, अब हम वापस इसी साइड से दूसरी साइड जाएंगे ऐसे डालते हुए। आपको इसमें कम से कम एक मीटर या डेढ़ मीटर डोरी लग जाएगी, क्योंकि एक डेढ़ मीटर के बिना थोड़ा हमें मार्जिन भी रखना होता है, तो एक डेढ़ मीटर डोरी लग जाती है। तो अब अगर आप पर्स के लिए कभी भी डोरी कोई भी कलर की लाएं तो कम से कम डेढ़ मीटर तो लानी ही चाहिए। ये देखिए हमारा ये दूसरा साइड भी इस साइड से निकल गया है। तो इसमें डोरी डालना बहुत ईजी है, अगर किसी को नहीं समझ आ रहा है तो आप वीडियो में देख के इसको समझ सकते हैं। तो अब देखिए इस साइड से हमारा दो, जो दोनों साइड है ये इस साइड से हो गया। तो अब यहाँ से ये जो डोरी है उसको हम खींच के टाइट कर लेते हैं। ये देखिए तो ये एक साइड इस साइड से हो गया, एक साइड इस साइड से हो गया। तो अब हम इसको कटिंग कर देते हैं।
अब आप देख सकते हैं कि हमारे दोनों साइड है वो डोरी डल चुकी है और इतनी डोरी जो एक्स्ट्रा है वो उसको हटा देते हैं। ये देखिए, अब जब हम इसको खींचेंगे, इस डोरी को हम खींच के इकट्ठा करेंगे तो इस तरीके से ये हमारी जो है इसका पर्स का मुंह बंद हो जाएगा। ये देखिए, अब कुछ लोग इस तरीके से बंद कर लेते हैं और इसको जब हमें कोई सामान निकालना होगा, जैसे ज्वेलरी या पैसे कुछ भी निकालने होंगे, तो हमें इस तरीके से इसको बराबर कर देना है। तो आपको मार्जिन के लिए थोड़ी सी डोरी बाहर रखनी है ताकि हमें इस तरीके से खींचने में इजी रहेगा। ये देखिए, हमने खींच के इकट्ठा कर दिया है और ये हमारी डोरी भी नहीं निकली। और जब भी आपको कुछ निकालना होगा आप इस तरीके से इसको फैला दीजिए। तो ये बहुत आसान और इजी काम है, आप घर पे इसको कर सकते हैं। और इसी तरीके से हमने इसमें भी ये डाली थी डोरी, तो आप इसी प्रकार दोनों में डोरी डाल सकते हैं। तो गाइज़, मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।